राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी का स्वागत है radhekrishnabhakti में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम लड्डू गोपाल जी की छठी कैसे मनाएं। जन्माष्टमी के छठे दिन लड्डू गोपाल जी की छठी मनाई जाती है। छठी के दिन लड्डू गोपाल जी को विशेष स्नान कराया जाता है। स्नान से पहले हम गोपाल जी की मालिश करते हैं। तो देखिए, जिस तरह से हम अपने बच्चे की छठी मनाते हैं उसी तरह से हमें गोपाल जी की छठी भी ज़रूर से मनानी चाहिए। अब देखिए, मैं यहाँ पे गोपाल जी की घी से मालिश कर रही हूँ। आप घी से या फिर बेबी ऑयल से भी मालिश कर सकते हैं। अब देखिए, मैंने यहाँ पे दूध ले लिया है क्योंकि इस दिन गोपाल जी को दूध से ही स्नान कराया जाता है। अब हम गोपाल जी को इस तरह से पकड़कर दूध में डुबकी लगवाएंगे। तो देखिए, हम गोपाल जी को तीन डुबकी लगवाएंगे और डुबकी आप जल्दी जल्दी लगाएं। तो देखिए, एक, दो और तीन, इस तरह से हम गोपाल जी को दूध में डुबकी लगवा देंगे। इसे छठी का स्नान या छठी का दूध भी कहा जाता है। इसके बाद ये जो दूध है आप इसे बच्चों को पिला सकते हैं। आप जैसे यूज़ करना चाहें वैसे आप यूज़ कर सकते हैं। अब हम गोपाल जी को शुद्ध जल से स्नान करा लेंगे। इसके बाद हम साफ तौलिए से गोपाल जी को पोंछ लेंगे और ये जो जल है इसे हम पेड़ पौधे में डाल देंगे। इसके बाद हम गोपाल जी को इत्र सेवा देंगे और उनको पीले रंग के वस्त्र धारण करा देंगे, क्योंकि छठी के दिन गोपाल जी को पीले रंग के वस्त्र ही धारण कराए जाते हैं। इसके बाद हम उनका श्रृंगार कर देंगे। अब देखिए, छठी के दिन गोपाल जी को नजरिए पहनाए जाते हैं, तो आप गोपाल जी को नजरिए ज़रूर से पहनाएं। मैं यहाँ पे गोपाल जी को नजरिए पहना दूंगी। इसके बाद हम गोपाल जी को उनके सिंहासन पे विराजमान कर देंगे और हम उनको उनकी बांसुरी दे देंगे। अब देखिए, मैं गोपाल जी को चंदन से तिलक कर दूंगी। इसके बाद हम पूजा में दीपक जला लेंगे। अब हम फूल अर्पित करेंगे। तो आपके पास फूल हो तो आप फूल अर्पित करें, नहीं तो आप बिना फूलों के भी पूजा कर सकते हैं। अब छठी के दिन गोपाल जी को काजल लगाया जाता है, तो हम यहाँ पे काजल बना लेंगे। अब देखिए, जब ये काजल ठंडा हो जाएगा तब हम गोपाल जी को काजल लगाएंगे। अब मैं गोपाल जी के आँखों में, पैरों पे, तलवों पे, सभी जगह हम गोपाल जी को काजल लगा देंगे। इसके बाद देखिए, अब ये जो काजल बच जाएगा आप इसे अपने बच्चों को ज़रूर से लगाएं, क्योंकि ये कान्हा जी के छठी का काजल है। अब हम गोपाल जी को भोग लगाएंगे। तो भोग में छठी के दिन कढ़ी चावल का विशेष महत्व है। कढ़ी चावल बनाया जाता है, तो आप कढ़ी चावल का भोग ज़रूर से लगाएं। साथ में आप फल, मिठाई जो भी आप भोग लगाना चाहें आप वो भोग गोपाल जी को लगा सकते हैं। अब हम यहाँ पे गोपाल जी की न्यौछावर कर लेंगे। बाद में आप इन पैसों से गोपाल जी के लिए गिफ्ट खरीद सकते हैं। इसके बाद हम प्रेम पूर्वक गोपाल जी की आरती करेंगे।
तो हम प्रेम पूर्वक लड्डू गोपाल जी की आरती कर लेंगे। आरती के बाद हम हाथ में थोड़े से जल लेके 3 बार बार लेंगे। इस तरह से हम अपनी पूजा पूर्ण करेंगे। पूजा के बाद हम हाथ जोड़कर पूजा में हुई भूल चूक के लिए गोपाल जी से क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करेंगे। इसके बाद हम हाथ जोड़कर गोपाल जी से भोग ग्रहण करने के लिए प्रार्थना करेंगे। इस तरह से सरल विधि से आप लड्डू गोपाल जी की छठी जरूर से मनाएं। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।